दूसरी खबर जो है मध्य प्रदेश से जुड़ी हुई, जहाँ पर दिग्गजों के धराशायी होने की खबर आ रही है। दिग्गज धराशायी कहाँ हुए हैं? मध्य प्रदेश में बैलेट पेपर से हुए पंचायत चुनाव में जो नतीजे आ रहे हैं वो यही इशारे कर रहे हैं कि दिग्गज धराशायी हुए हैं।
श्री विष्णुदत्त आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
बैलेट पेपर से हुए पंचायत चुनाव में दिग्गजों के रिश्तेदार बुरी तरह से हारे हैं, तो वहीं इन चुनाव में BJP और कांग्रेस भी बराबरी पर ही नजर आ रही है। ऐसे में जिला पंचायत अध्यक्ष को चुनने की बागडोर कई जगहों पर स्वतंत्र उम्मीदवारों के हाथ में आ गई है। आंकड़े बता रहे हैं कि बिना सिंबल के हो रहे चुनाव में राजनीतिक वंशवाद को शिकस्त मिलना शुरू हो गई है। इस बार 115 विधायकों के रिश्तेदारों और करीबियों ने पंचायत चुनाव में किस्मत आजमाई, जिसमें से 71 के रिश्तेदार और करीबी जीत गए और 44 को शिकस्त मिली है। तो जो दिग्गज धराशायी हुए हैं वो भी आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। मंत्री गोविंद सिंह राजपूत का भतीजा चुनाव हार गया। ये पंचायत चुनाव के नतीजे हैं। हीरा सिंह राजपूत के संदर्भ में भी जानकारी निकल के आई। बता दें कि
विधायक श्री प्रणय पांडे अध्यक्ष श्री विष्णुदत्त जी शर्मा उपस्थित हैं। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है, वंदन है।
शासकीय नौकरियों के अलावा भी जो
तो पंचायत चुनाव में कई दिग्गजों के रिश्तेदार को चुनाव में शिकस्त का सामना करना पड़ा है।
पाठक जी, विधायक श्री प्रणय पांडे अध्यक्ष श्री विष्णुदत्त जी शर्मा उपस्थित हैं। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है, वंदन है।
शासकीय नौकरियों के अलावा भी जो अवसर उपलब्ध है, एक
पाठक जी, विधायक श्री संदीप जायसवाल जी, विधायक श्री प्रणय पांडे अध्यक्ष श्री विष्णुदत्त जी शर्मा उपस्थित हैं। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है, वंदन है।
शासकीय नौकरी।
कांग्रेस से दिग्गजों के रिश्तेदार चुनाव हारे हैं, किसी एक पार्टी के नहीं, क्योंकि बिना सिंबल पे चुनाव होते हैं पंचायतों के, और लेकिन सिंबल पे भले ही ना हो, लेकिन जो प्रत्याशी मैदान में उतरते हैं उन्हें पार्टियों का समर्थन हासिल होता है। जो दिग्गज यानी मंत्री और विधायकों के रिश्तेदार भी मैदान में थे और उन्हें मुँह की खानी पड़ी है। तो पंचायत चुनाव में जनता ने एक संदेश भी दिया है। कई जगहों पर स्थितियाँ इस तरह की निकल के सामने आ रही है कि जो नतीजे हैं जहाँ BJP और कांग्रेस बराबर बराबर स्थितियों में खड़ी हुई हैं। ऐसे में जिला पंचायत के अध्यक्षों के चुनने की जब बारी आएगी तो दिग्गजों को दिक्कतें हो सकती हैं और साथ ही समीकरण इसलिए बिगड़ेंगे और समीकरण उन लोगों के हाथों में होंगे जो स्वतंत्र यहाँ पर उम्मीदवारी के रूप में चुनाव जीत कर आए हैं। तो कुल मिलाकर आगे पंचायत चुनाव के पंचायत जिला पंचायत के अध्यक्षों के चुनाव जो हैं वो बड़े दिलचस्प होने जा रहे हैं। पंचायत चुनाव में वंशवाद को शिकस्त मिली है। अगली महत्वपूर्ण।